बस मैं ये कहना चाहूंगे कि वहाँ पे हम लोगों को सिचुएशन बॉर्डर पे तो बहुत जादा ही डिफिकल्टीज में थी यंद फिर इसके बाद रूमानिया बॉर्डर पे आने के बाद तो अंबशी वालों ने बहुत एल्प किया वहां पे हम लोगों को सपोर्ट रखे यंद फिर उसके बाद हमें यहां पे आने के बाद इंडियनद वालोन ने हेल्प किया था एंड उन्हों ने बोला था कि नविंद पटनायक सर ने कि वहां हमें सारी जितने भी हमारी चीज़ें वो सारे वो देखेंगे रहना खाना टिकित जो आप आए लगभग एक दू दिन टाइम लगा हुआगा आपको वहां पे वहां पे कितना दिक्कत आपको दिक्कत तो छेल नहीं पड़ाता कॉस वार का सिचुवेशन था और आप देख सकते कि इंटरनेशनल वार हो रहे थे ये सारे और वहां पे जितनी भी थी बॉर्डर्स पे कंडिशन वो थोड़ी बहुत जादा डिफिकल्टीज में थी लैक चीजे इवन स्टुदेंट्स क रहे रहे की नहीं, खा रहे की नहीं, पी रहे की नहीं, फिर उसके बाइद रुमानिया बॉर्डर्स पे हम लोग को बहुत हेल्प मिली थी रुमानियन्स जितने भी गवर्मेंट के तरफ से बहुत खाना वाना सब सुवीदा मिली